अन्याय ओ अत्याचार होईब अपार कली दुन्द लागी बोटी पूनी घर घर नमस्कार दोस्तों जे जगन्नात जे पंचसका आशा करता हूं सबलग स्वस्त हैं अच्छे हैं आज का ने एपिसोड आरम करते हैं अन्याय ओ अत्याचार होईब अपार कली दुन्द लागीब टी पूनी घर घर अरथ इस पृतिवी में इस शुष्टी में अत्यंथी अन्याय अत्याचार होईब अरम होजाएगा और घर घर में कली प्रविश करेगा अर्थ जगडा होगा आगे गुर्दे वन्नाना करते हुए कहते हैं मानोती ओ अमानोती आउन मानिबे छंद कुट कोरी सबू उद्दर पसीबे अर्थ मानव एक दूसरे को नीचा दिखाना आरंब कर देंगे और छंद कपट करके अपना पेट पालेंगे ये जो समय है ये अभी चल रहा है जहां भी देखो ब्लैक मनी ही ब्लैक मनी है कोई सौ करोड कोई दो सो करोड कोई पान सो करोड लेके बेटा है आगे गुर्देव अरखित दास शिस्या राम दास को कलिव के अंत के बारे में वर्णना करते हुए अपने स्रिष्ट ग्रंथ पदमकल्प में अस्टम अध्या में लिखते हैं माया मोहरे पूनी सर्बे हुई बे मता थोड़ा कूला ना रहिबा है बोणायाता अर्थ माया मोह में हर मानव गिर के अपना दिन काट रहा होगा और ज्ञान जो है जो असली ज्ञान है अपना धर्म का ज्ञान है उसको भूला चुका होगा और अत्यंधी अन्याय अत्याचार में अपने आपको लिप्त रखेगा आगे गुरुदेव कहते हैं अच्चूत कल्पोरे रामो लेखा होई थी बो आउ आउ बिशोय सबू सास्त्रे मिली बो अर्थ गुरुव अच्चूत अनंद की कल्प में तुमें इसके बारे में विस्तरित जानगारी मिलेगी आगे गुरुदेव कहते हैं आहूरी कथाए सुन रामो चंद्र तुही पापी माने संगार जे होई बेटी तोही अर्थ है सिस्यराम दास और एक बात बोलता हूँ सुन ले पापीयों का भी संगार होने वाला है आगे गुरुदेव इसको वर्नना करते हुए कहते हैं जाजोपूर जाउनी बंधोरे अच्छी पुण एको भुजी काली का जे बोसी थी बोजाणों अर्थ जाजपूर में एक जाउनी बांध है उसी बांध के निकट एक भुजी काली का अर्थ काली मा अपेक्षा में ब प्रतिक्सा करके बेटी है कल्योग में पापियों का संगार निश्चित करेगी आगे गुर्देव इसको वर्नना करते हुए कहते हैं और एक बात सिस्य रामदास कहता हूँ सुन लुंगी पहनने वाले इस कल्योग के अंत में बहुत बढ़ जाएंगी दोस्तों ये लुंगी पहनने वाले कौन है आप समझ चुके होंगे आगे गुर्देव केते हैं बेकोरू मालीकू सबू छिन्डाइनो देबे कुकुडा अंडा जे कारोबारो करू धिवे अर्थ गले से माला निकाल देंगे और मुर्गियों का अंडा बेचते हुए मिलेंगे आगे गुर्देव केते हैं बेकोरे माली जे आउ कहीना नाई बे पोईता छिन्डाइ खृष्टियानो बोलाई बे अर्थ और कोई भी कल्यूक के अंत में गले में माला धारन करते हुए नहीं मिलेगा गले में तुल्शी का माला हो जाए रुद्राक्ष का माला हो जाए ये सनातन धर्म का पहिचान है लेकिन कल्यूक के अंत में इसका भी अंत हो चुका है और जो जन्यू धारी है वो भी अपने जन्यू को त्याग करके क्रिष्टियन बन जाएंगी इसा में नहीं दोस्तों गुरू अर्खित दास अपने ग्रंथ पद्मकर्प में सिस्य रामदास को वर्नन कर रहे हैं समय है कल्यूक का अंत का समय आगे गुर्देव कहते हैं धर्म अधर्म विचारो नतिबो का हारी कालो मुखे पड़ी एम्माने जिबे पूनी मरी अर्थ धर्म अधर्म का विचार इन मानव के पास नहीं होगा और काल के कराल रूप में गिरके मृत्यू निश्चित होगी आगे गुर्देव कहते हैं एम्माने सबू पूरा बुड़ाई बे बनसा और धर्म जोगू आउ जे नरोही बनसा अर्थ इनी लोगों के वजे से आज सनातन धर्म डूग चुका है इनी लोगों ने हमारा वन्सनास कर दिया है इनी लोगों के वजे से आज पूरी पृतिवी में हिंदू धर्म विनास के कदार पे आ गया है आगे गुर्देव कहते हैं ब्राम्मोन सुद्राणी रती करीवे वहूत ब्राम्मोन को सुद्र मने हरीवे मन्त अर्थ ब्राम्मन सुद्र को साधी करेगा और ब्राम्मन को एक ब्राम्मन लड़की को सुद्र हरन करेगा एसा मैं नहीं दोस्तों गुरु अरखितदास कल्युक के अंत के समय में जो घटना घटित होने वाली है अर्थ अभी के समय में हो रही है उसके बारे में वर्नना करते हुए कहा है आगे गुरुदेव केते हैं बहु अन्याय होई वा बत्तरी सोठा बरे दिनू दिनू कोड़ी बहु गोटी वो संसारे अर्थ थटी टू अंक जब आएगा तब अत्यन्ती भायानक परिष्थिती इस मानव को सहनी पड़ेगी इस संसार में दोस्तों अगर आप एपिसोड वन से देख रहे हैं तो थटी टू अंक कब आएगा आप लोग को समझा चुका होगा अगर आप ने दर्सक है तो आपको समझ में नहीं आएगा इसलिए एपिसोड वन से धीरे धीरे ही सही देखिये का जरूर ताकि इस अंतिम समय में जब सब कुछ प्रड़े में डूबने जा रहा हो तो मालूम तो हो ये क्यू हो रहा है आगे गुर्देव कहते हैं ब्रामणों गायत्री छाड़ी गारेडी पोड़ी बे मदो खाई विष्य संगे से ही बोसो हे बे अर्थ ब्रामण गायत्री का पठन छोड़ देगा और तंत्र विद्या में मन लगाएगा और मद्य पान करके विष्या के संग प्रीत लगाएगा आगे गुर्देव कहते हैं बहु अन्याय होई भोगोर जे कोडिरे केही कहाव को नौ मानी बे जे परस्परे अर्थ अत्यन थी बहुत ही अन्याय अत्याचार होगा इस सुरुष्टी में कोई किसी को मानने को राजी नहीं होगा सब एक दूसरे के टांग खिचने पेला जाएंगे और कोई किसी को प्रेम के भाव से भक्ती के भाव से सनेह के भाव से नहीं देखेगा आगे गुरुदेव केते हैं अर्खित भक्यों के बेजे पूनी नो टड़ीव निश्चो एही को था तू जानी थाओ दुरुब अर्थ गुरु अर्खित दास का वाक्य कभी भी गलत नहीं होगा और जैसे आसमान में दुरुव तारा चमकता रहता है वेसे ही गुरु अर्खित दास का वाक्य अटल है आगे गुरु देव कहते हैं कोहीली रामो पूनी एही पद्म कलकोटी गिते कोहे औरो खित जे एबाक्यो सत्योटी अर्थ हे रामदास ये जो पद्म कलप है ये मैं गाना गाके तुझे सुनाया भजन की मध्यम से सुनाया ये जो वाक्य है ये अत्यन्थी सत्य है और घोर कल्यू के समय ये तुझे जरूर देखेगा उला सुनी परवत पे गुरु अर्खित दास ने साधना करके तपस्या हासिल की थी और इस पद्म कलप का रचना किया था इस पद्म कलप ग्रंथ का रचेता एक महापुरुस नहीं दोस्तों छे छे महापुरुस मिलके इस ग्रंथ को पुर्णवतार दिये हैं तो इस ग्रंथ का महत्मा अत्यन्थी उच्चुकोटी का है तो गुरुदेव ने इधर कहा है कि कल्यूक के अंत के समय मानव अधर्मी हो जाएगा पाप कर्म में लिप्त होगा चोरी करेगा डकैती करेगा और एक दुसरे को मारने पे आ जाएगा जब खाना नहीं मिलेगा पानी नहीं मिलेगा तो एक दुसरे को मारने पे आ जाएगे तो अभी से रस्तुध हो जाएए नहीं तो अत्यन्थी दिव्य ग्रंथ पदमकल्प का वाणी को सुनने के बाद भी कोई फाइदा नहीं होने वाला इस ग्रंथ की वाणी को सुनिये जरूर सुनिये मन में रखिये अंग अंग में निभाने की कोशिश कीजिए अगर कोई पाप किया है तो छोड़ दिजिए अगर कोई भूल किया है तो उसका पस्चताप कीजिए क्यूंकि मेरे दोस्त ये कल्यूप का अंत का समय है सोयंग प्रभू नारायन निराकार सोयंग सुन्य ब्रह्म जगनात जी के रूप में पुरी की सिखत्र में विराजित है और अभी समय है कल की अवतार का अगर तुम सत्य के रहा पे घर्म के रहा पे भक्ती के मार्ग से उस सुन्य ब्रह्म का साधनारब कर दो अभी से कर दो तो तुमारा पाप माफ हो सकेगा नहीं तो अत्यंति भायानक अंत के लिए प्रस्तुत रहना आशा कता हूँ मेरे वीडियो आपको पसंद आती है अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजी जह जगनात जह पंचसका जहिन